Hello students, YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बाघ गुफा की चित्रकला के बारे में जानेंगे। तो देखिएगा, बाघ गुफा की चित्रकला किस काल की है, ठीक है। और बाघ से संबंधित एक और भी थी अजंता गुफा की चित्रकला, वो भी हम आगे के वीडियो में पढ़ेंगे। तो आप हमारे YouTube channel India old days को फटाफट सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं बाघ गुफा की चित्रकला। मध्य प्रदेश के धार से 80 किलोमीटर तथा इंदौर से उत्तर पश्चिम एक सौ किलोमीटर दूर नर्मदा की सहायक बाघिनी नदी के बाएं तट पर बाघ की पहाड़ी स्थित है। अजंता के समान यहाँ भी बौद्ध विहार बनवाए गए हैं। स्मिथ का अनुमान है कि अजंता में गुहा निर्माण कार्य समाप्त होने के बाद बाघ में गुहाएं उत्कीर्ण की गई। इन गुफाओं की खोज 1818 ईस्वी में डेंजर फील्ड ने की थी, ठीक है। तो जो बाघ की गुफाएं हैं इनकी खोज किसने की थी? डेंजर फील्ड ने। और कब की थी? 1818 ईस्वी में, ओके। फर्ग्युसन तथा बर्गेस जैसे कुछ ताम्रपत्रों पर ब्राह्मी लिपि में लेख अंकित अंकित हैं, जिनका समय चौथी पांचवी शताब्दी निर्धारित की गई है। संभवतः इस क्षेत्र में शासन करने वाले गुप्तों के सामंतों द्वारा इन गुफाओं का निर्माण करवाया गया है। बाघ की गुफाएं विंध्य पहाड़ियों को काटकर बनवाई गई थी। सर्वप्रथम 1818 ईस्वी में इनका पता डेंजर फील्ड ने लगाया था, जो हमने अभी आपको बताया। और बाघ की गुफाएं इनकी संख्या नौ है, जिनमें चौथी पांचवी गुफाओं के भित्ति चित्र सबसे अधिक सुरक्षित अवस्था में हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन आ सकता है कि बाघ की गुफाओं में कितनी गुफाएं हैं, वह आपकी नौ। और इनकी बाघ की गुफाओं में कौन सी गुफाएं सबसे अधिक सुरक्षित अवस्था में, वो चौथी पांचवी बाघ गुफा। ये चित्र अजंता के चित्रों से इस अर्थ में भिन्न है कि इनका विषय धार्मिक न होकर लौकिक जीवन से संबंधित है, ठीक है। बाघ की चौथी पांचवी गुफाओं को संयुक्त रूप से रंग महल कहा जाता है, ठीक है। तो बाघ की जो चौथी पांचवी गुफाएं हैं उनको संयुक्त रूप से रंग महल कहा जाता है। इनका बरामदा परस्पर मिला हुआ है। इनके बरामदे तथा भीतरी दीवारों पर सर्वाधिक चित्र बनाए गए हैं। छह दृश्य विशेष रूप से प्रसिद्ध हैं। पहले दृश्य राजभवन के एक खुले मंडप में बैठी हुई दो युवतियों का है, जिनमें एक राजकुमारी तथा दूसरी उसकी सेविका लगती है।
राजकुमारी का शरीर आभूषणों से युक्त है। वह अपना हाथ सेविका के कंधों पर रखकर उसकी बातें ध्यान से सुन रही है। छत्र पर कबूतर के दो जोड़े चित्रित किए गए हैं। दूसरा दृश्य दो जोड़ों का है, जो एक दूसरे के सम्मुख बैठकर शास्त्रार्थ में लीन प्रतीत होते हैं। बाईं ओर एक पुरुष स्त्री है, जिनके सिर पर मुकुट होने से उनका राजा रानी होना सूचित होता है। दाईं ओर दूसरा जोड़ा सामान्य जन का है। पृष्ठ भाग पर वनस्पतियों का अंकन है, ठीक है, यह था दूसरा दृश्य। तीसरा एक संगीत का दृश्य है। इसमें पुरुषों तथा स्त्रियों के दो अलग अलग समूह हैं। छह पुरुषों का समूह स्त्रियों के संगीत का आनंद उठा रहा है। स्त्री समूह के मध्य एक स्त्री वीणा बजाते हुए चित्रित है। एक के सिर पर मुकुट है, जिससे वह नायिका लगती है। सभी अलंकृत वस्त्र तथा आभूषण धारण किए हुए चित्रित हैं। ये सभी समूह में नृत्य करते हुए दिखाए गए हैं। इनके हाथों में मृदंग, करताल, कांस्य ताल आदि वाद्य यंत्र हैं। बाईं ओर सात स्त्रियों के बीच विचित्र वेशभूषा वाली नर्तकी है, जो मोतियों की माला पहने हुए हैं। तीन स्त्रियां डंडे बजा रही हैं, एक मृदंग तथा तीन मजीरा बजाते हुए दिखाई गई हैं। दाएं समूह में छह स्त्रियों के घेरे में भी एक नर्तक अथवा नर्तकी हैं। दोनों समूह की स्त्रियों पुरुषों की वेशभूषा सुंदर है। स्त्रियों के केश विन्यास आकर्षक है। इस चक्राकार नृत्य को भारतीय परंपरा में हल्लीसक कहा गया है। इस हल्लीसक की उत्पत्ति भगवान कृष्ण की रासलीला से मानी जाती है। भारतीय संगीत का ये रूप गुप्तकाल के आमोदपूर्ण नगर जीवन के सर्वथा उपयुक्त था। अब देखिएगा पांचवा दृश्य। इसमें सामूहिक नृत्य को सम्राट तथा उसके घुड़सवार सैनिक देखते हुए प्रदर्शित किए गए हैं। इस चित्र में घोड़ों पर सवार सैनिक किसी शोभा यात्रा में जा रहे हैं। सभी स्त्री पुरुषों ने सुंदर आभूषण एवं कपड़े पहन रखे हैं। सम्राट राजसी वेशभूषा में है। बाघ की गुफा की छत पर मनुष्य, पशु, पक्षी, पुष्प, लता पत्र आदि का मनोहर चित्रण है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अजंता के ही समान बाघ की चित्रकला भी प्रशंसनीय है। जहाँ तक अजंता एवं बाघ के चित्रों में अंतर का प्रश्न है, वो यह है कि बाघ की गुफा के चित्रों पर लेप नहीं लगाया गया है। चिकनी दीवार पर चूने की सफेदी की जाती थी तथा उसके सूखने पर चित्र बनाए गए हैं। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने बाघ गुफाओं की चित्रकारी के बारे में जाना। आगे के वीडियो में हम आपको अजंता गुफा की चित्रकारी के बारे में पढ़ाएंगे, तो बने रहें YouTube channel India old age पे।